हेलो चिल्ड्रन, आज की इस वीडियो में आप क्लास ट्वेल्थ Rainbow book का पोएम नंबर फिफ्थ, जिसका टाइटल एन Epitaph, जिसके राइटर Walter de la Mare हैं, जिन्होंने इस पोएम को लिखा है। इस पोएम को आप सभी समझेंगे। सबसे पहले चिल्ड्रन आपको बता, बता दें कि ये जो पोएम जो है इसमें एक लेडी का जिक्र किया गया जो कि अब मर चुकी हैं और उनको दफना दिया गया है। तो उनके दफनाने के बाद एक समाधि बनाई गई है और उस समाधि के सामने पोएट जो है वो खड़े होकर के उनको याद कर रहे हैं। तो चलते हैं पोएम को स्टार्ट करने के लिए, लेकिन पोएम के स्टार्टिंग से पहले आप एक वर्ड जो Epitaph जो टाइटल है इसको समझ लेंगे कि ये Epitaph जो है वो होता क्या है। Epitaph is the inscription on a tomb in the memory of the dead. अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और उस व्यक्ति को जलाया नहीं जाता है, उसे बल्कि गाड़ दिया जाता है, ब्यूरी किया जाता है, तो उसको दफनाने के बाद उसकी समाधि बनाने के बाद उसकी समाधि पर कुछ शब्द लिखे जाते हैं, तो उस शब्द को ही हम Epitaph कहते हैं। सो, ये जो है वो एक छोटा सा फिगर जो है वो आप देख सकते हैं कि ये जो, जो दिखाया गया ये बिल डैनियल्स का Epitaph है, जिनका जन्म जो है वो 1934 में हुआ था और 2013 में इनकी मृत्यु हो गई थी। इनके बारे में कुछ शब्द जो हैं वो लिखे जाते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है a man of grace and benevolence, the song in our hearts. तो ये जो है वो Epitaph का ये एक छोटा सा फिगर है। तो चलते हैं चिल्ड्रन इस पोएम को स्टार्ट करने के लिए, लेकिन उससे पहले ये जो हमारे पोएट जो हैं Walter de la Mare, इनके बारे में कुछ पॉइंट समझ लेंगे। He was born on twenty fifth April 1873। इनका जन्म 25 अप्रैल 1873 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु 22 जून 1956 में हुई थी। इनका जन्म जो था वो चैल्टन, जो कि इंग्लैंड के केंट में है, एक गांव में इनकी जन्म हुई थी। He is known for his sensitive concern with the world of children. इन्हें बच्चों के लिए लिखी जाने वाले कविताओं, जो कहानी जो होता है उनके बारे में लिखी जाने वाली कहानियों के लिए इन्हें जाना जाता है। अगर बात करें ये सेंसिटिव कॉन्सर्न, तो ये संवेदनात्मकशीलता वाली जो कहानियाँ होती हैं उनको बताई जाती हैं। And the world of the supernaturals.
His songs for children and peacock pie pie इनकी जो दो लिखी हुई जो पुस्तकें जो है, पोएम जो है, सॉन्ग्स फॉर चिल्ड्रन और दूसरा जो peacock pie, depict world of dreams, ये हमारे संसार की कल्पना को बताता है कि किस तरीके का वर्ल्ड जो है वो हो सकता है सपने में। The poet makes us aware of the unhuman condition of modern life. Actually इस पोएम में पोएट जो है वो हमें ये बताना चाहते हैं कि आज जिस तरीके से इंसान जो है वो हर एक चीज़ों को भूलते जा रहा है, अपने कर्म को भूल जा रहा है, वो अपने कर्म के प्रति ध्यान नहीं दे रहा है। तो हम सभी को जानना चाहिए कि वो हमारा कर्म ही होता है जिसकी वजह से एक इंसान जो है वो जाना जाता है, चाहे जिंदा रहने पर चाहे तो वो मृत्यु के बाद। जैसे अगर बात करें हम कलाम जी का, ए पी जे अब्दुल कलाम जो थे वो जब वो जिंदा थे तब उन्हें बहुत सारे लोग जो थे वो अपना नोबेल पर्सन यानी कि आदर्श व्यक्ति मानते थे। यहाँ तक कि उनके मरने के बावजूद भी वो बहुत सारे लोगों के अंदर जो है वो जीवित हैं, लोग उन्हें याद करते हैं। तो चूँकि उन्होंने सोसाइटी के लिए, देश के लिए बहुत अच्छे अच्छे कार्य किया, सो लोग आज भी उन्हें बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो आज जो है लोग जो है वो बहुत ही अमानवता तरीके से वो सोसाइटी के लिए, किसी और के लिए कुछ करना नहीं चाहते हैं, वो बस अपने आप में ही मस्त रह रहे हैं। तो इन्हीं कंडीशन के बारे में पोएट जो है वो बताया करते हैं। Queen Elizabeth two honoured him with the order of merit in 1953। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में Walter de la Mare जी को ऑर्डर ऑफ मेरिट जो था वो एक सम्मान जो था वो क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा, द्वारा ये टाइटल दिया गया था। तो चलते हैं चिल्ड्रन पोएम को स्टार्ट करने के लिए। ये पोएम जो है वो काफ़ी छोटा है। स्टार्ट करते हैं। Here lies a most beautiful lady. Starting में ही मैंने इंट्रो में बताया चिल्ड्रन की पोएट जो है वो एक Epitaph के सामने खड़े हैं, समाधि के सामने, और वो जो समाधि जो है वो एक बहुत ही सुंदर ब्यूटीफुल लेडी की है, जो कि सबसे दुनिया की जो सुंदर लड़की है, लेडी है, उनका वो Epitaph है। क्योंकि वो मर चुकी हैं, उनका समाधि बनाया गया और उनकी समाधि के सामने पोएट जो है वो खड़े हैं और क्या कह रहे हैं तो बता रहे हैं कि here lies a most beautiful lady. उस जगह को दिखावा करते हुए, इशारा करते हुए बता रहे हैं कि ये वही जगह है जहाँ पे दुनिया की सबसे एक बहुत ही सुंदर जो लेडी जो थी वो लेटी हुई है। तो यहाँ पे लेटने का मतलब जो है वो मरने के लिए है, वो मर गई है और उसकी समाधि जो है यहाँ पे लेटी गई है, वो रखी गई है।
Light of a step and heart was she. Children, ये जो वर्ड जो है light of a step and heart, इसका मतलब होता है कि एक ऐसा आदत, habit of moving here and there, जो लोग एक दूसरे से घूम जगह, एक जगह से दूसरे जगह घूमते फिरते हैं ना, जिसको हम चंचल कह सकते हैं, चंचलता को बताने के लिए बताया जा रहा है। तो ये औरत जो थी बहुत ही चंचल थी, वो एक जगह से दूसरे जगह घूमा करती थी। अब वो चूँकि मर गई है, जब वो जिंदा थी तब तो वो इधर उधर बहुत ही ज़्यादा घूमा करती थी, भ्रमण किया करती थी, लेकिन चूँकि अब वो मर गई है, जिसकी वजह से अब वो इस समाधि में लीन हो चुकी है और अब वो पूरी तरीके से उसकी सभी पार्ट्स जो है, शरीर जो है वो पूरी तरीके से ठंड पड़ गए हैं। आई थिंक, मैं सोचता हूँ, आई जो है वो पोएट अपने आप को बता रहे हैं। आई थिंक, मुझे लगता है, मैं सोचता हूँ कि she was the most beautiful lady, कि वो इस दुनिया की सबसे सुंदर स्त्री थी, that ever was in the West country, यानी कि पूरे वेस्ट कंट्री में जितने भी कंट्री हैं उन सभी कंट्री में इतना सुंदर स्त्री कभी जन्म नहीं ली थी। पोएट इस चीज़ को बताना चाहते हैं। दैट मीन्स पोएट जो है वो बताना चाहते हैं कि इनकी नज़र में जितना पोएट ने देखा था पूरे वेस्ट कंट्री में ऐसी कोई स्त्री नहीं थी जो इन इनकी ये जो ब्यूटीफुल लेडी की जो समाधि है उनसे कहीं ज़्यादा वो सुंदर हो। लेकिन फिर यहाँ पे पोएट क्या बताना चाहते हैं, but beauty vanishes, beauty passes. Children, ये जो वर्ड वैनिश होता है ये डिसअपियर यानी कि गायब हो जाने के लिए, ख़त्म हो जाने के लिए होता है। पोएट बताना चाहते हैं कि जो ब्यूटी जो होती है यानी कि सुंदरता जो होती है वो गायब हो जाती है। जैसे बचपन में हम बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं, लेकिन जैसे जैसे हमारा उम्र बढ़ता है तो शरीर चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ने लगती है, वो सुंदरता गायब हो जाती है। और यहाँ से पोएट ये भी बताना चाहते हैं कि ये जो भी सुंदरता जो है, सुंदरता कितनी भी रहे धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। लोग जो है वो सुंदरता से नहीं बल्कि अपने कर्मों से जाने जाते हैं। बट ब्यूटी पासेस, सुंदरता जो है वो ख़त्म हो, वैनिशेस गायब हो जाती है। ब्यूटी पासेस, सुंदरता जो है वो ख़त्म हो जाती है, चली जाती है। However rare rare it be, ये अलग बात है कि ये बहुत ही नॉट कॉमन, ये कॉमन नहीं है, इतनी सुंदर औरत का होना लाजमी नहीं था, हर कोई इतना सुंदर नहीं हो सकता है, लेकिन ये सारी सुंदरता जो है जो कि बहुत ही ज़्यादा रेयर थी। And when I crumble, crumble जो होता है वो मरने के लिए होता है चिल्ड्रन। पोएट जो है वो बता रहा है कि ये सुंदरता को तो मैं अभी तक याद रखते आ रहा हूँ, लेकिन तब क्या होगा, when I crumble, जब मैं मर जाऊँगा। पोएट ये बता रहे हैं कि जब मैं मर जाऊंगा तो हु विल रिमेंबर, तो कौन होगा जो याद करेगा किसे? The lady of the west country. ये जो वेस्ट कंट्री की जो सबसे सुंदर स्त्री जो थी, लड़की थी, औरत जो थी, अब इस औरत को, सुंदर स्त्री को याद कौन करेगा? अब तो एकमात्र मैं था, लेकिन अगर मैं मर जाऊंगा, मैं क्रम्बल कर जाऊंगा, तो फिर इस सुंदर स्त्री को कौन याद करेगा? तो चिल्ड्रन, एक छोटा सा श्लोक मैं आपको बताता हूँ कि बोला जाता है कि कर्म प्रधाना विश्व करी राखा, यानी कि इस संसार में सबसे ज़्यादा जो होता है वो हमारा कर्म प्रधान होता है। यानी कि अगर हमारा कर्म बहुत अच्छा होगा तो लोग हमें हमेशा ही याद रखेंगे। सो चिल्ड्रन, ये जो है वो आप लोगों के लिए क्लास ट्वेल्थ Rainbow book का एक पोएम जिसका टाइटल एन Epitaph है। I hope कि आप लोगों को पोएम समझ में आ गया हो, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि हमारा आने वाला जितना भी वीडियो हो आप लोगों के पास आसानी से पहुंच जाए।